Hello and welcome everyone. आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास सेवेंथ का the invention of vita-wonk chapter, जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है। इस चैप्टर के अंदर दो पार्ट्स हैं, उन दोनों पार्ट्स को आज हम इस वीडियो में खत्म करने वाले हैं। मिस्टर विली वोंका से ये कहानी की शुरुआत होती है। मिस्टर विली वोंका एक रिसर्चर होते हैं, यानी कि एक साइंटिस्ट होते हैं। वो एक टॉनिक बना रहे होते हैं और जो उनका टॉनिक होता है ना, उसका नाम होता है वोंका वाइट। ये जो टॉनिक होता है ये बहुत ही स्पेशल होता है, क्योंकि इस टॉनिक को पीने के बाद कोई भी यंग हो सकता है। सौ साल का बुढ़ा आदमी भी दो साल का बच्चा बन सकता है इस टॉनिक को पीने के बाद। इस टॉनिक के अंदर एक बहुत बड़ी कमी थी कि ये जो टॉनिक था ना, ये बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव था। मतलब इस दवाई को अगर आपने गलती से पी लिया तो आपकी एज बहुत ही ज्यादा कम हो जाया करती थी। कुछ लोग जिन्होंने इस दवाई को पिया उनकी एज तो बहुत ही कम हो गई थी। उन्हीं में से एक ऐसा पर्सन था जिसने इस दवाई को पिया जिसकी एज माइनस एट्टी सेवन हो गई थी। जैसे हमारी एज होती है ना one two three four five six seven eight, ऐसे उसकी एज क्या हो गई थी, माइनस पीछे ही चले गया था वो, तो बहुत ही छोटा हो गया था। मतलब उस पर्सन को 87 इयर्स लगेंगे वापस अर्थ में आने में, और वो फिर क्या बनेगा, एक छोटा सा बच्चा। तो विली वोंका को बहुत बुरा लग रहा था उस पर्सन के लिए। उन्होंने सोचा कि मैं अपनी दवाई को सही करने का कोई ना कोई तरीका ढूंढूंगा, जो भी मॉडर्न तरीके हैं उनसे अपनी दवाई को ठीक करूंगा। और जो बेचारा वो पर्सन जो इतना बहुत ही माइनस एट्टी सेवन ईयर्स एज में चले गया था, उसको वापस से एक नॉर्मल एज में मैं लेकर आऊंगा। मिस्टर विली वोंका ने जानने की कोशिश करी कि इस दुनिया के अंदर सबसे ओल्डेस्ट थिंग क्या है, सबसे पुरानी चीजें क्या हैं। तो उन्हें पता चला, उनके असिस्टेंट ने बताया कि इस दुनिया के अंदर सबसे पुरानी चीजें तो पेड़ हो सकते हैं। तो उन्होंने पूछा कि कौन सा पेड़ हो सकता है, तो उनके असिस्टेंट ने बोला कि फिर ओ क्या सीडर ट्री तो होगा नहीं, इस दुनिया का जो सबसे पुराना पेड़ है वो है ब्रिसल कोन, जो कि नेवाडा यूएसए के अंदर ग्रो होता है। जो ब्रिसल कोन नाम का ट्री है ये लगभग 4000 ईयर ओल्ड होता है, मतलब इससे भी ज़्यादा इसकी एज होती है लगभग। जो मिस्टर विली वोंका थे काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होते हैं और डिसाइड करते हैं कि मैं पूरी दुनिया के अंदर ट्रैवल करूंगा और इस दुनिया की जो सबसे ओल्डेस्ट लिविंग थिंग्स हैं उनसे कुछ ना कुछ पार्ट कलेक्ट करूंगा। तो वो अपनी इनक्रेडिबल ग्लास लिफ्ट के अंदर बैठते हैं, पूरी दुनिया के अंदर ट्रैवल करते हैं और वहां से पुरानी पुरानी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी थिंग्स को कलेक्ट करते हैं। सबसे पहले तो वो ब्रिसल कोन जो ट्री होता है वहां पर जाते हैं, ब्रिसल कोन ट्री जहां उग रहा होता है वहां जाते हैं, वहां से एक छोटा सा पार्ट ले लेते हैं ब्रिसल कोन ट्री का।
फिर वो एक टोनेल होता है, टोनेल जैसे कि एक नाखून का छोटा सा पार्ट हो गया, वो ले लेते हैं किसका, 168 ईयर ओल्ड रशियन फार्मर का। एक 200 ईयर एंशिएंट टॉर्टोइज होता है, उसके एग को ले लेते हैं वो। और ब्रिसल्स यानी कि जो मूछें होती हैं या फिर बॉडी के हेयर्स होते हैं, वो एक 36 ईयर एंशिएंट कैट का ले लेते हैं, मतलब 36 ईयर ओल्ड कैट होती है उसका ले लेते हैं, छोट थोड़े से बाल वगैरह ले लेते हैं। तो वो ऐसा क्यों करते हैं? और 36 ईयर तो काफ़ी कम लग रहा है इन सबके कंपेयर में, ये सारी चीज़ें तो बहुत पुरानी पुरानी लग रही हैं, बस ये कैट बहुत ज़्यादा कम एज की है। बट ऐसा नहीं है, जो कैट्स होती है ना वो कम टाइम तक ज़िंदा रहती हैं। 36 ईयर तक अगर कोई कैट ज़िंदा रह रही है तो बहुत बड़ी बात होती है। तो वो उस बहुत ही बुढ़ी कैट का क्या ले लेते हैं, हेयर्स ले लेते हैं। इन सारी चीज़ों को वो कलेक्ट करते हैं। अब देखते हैं कि वो इन सारी चीज़ों से क्या करने वाले थे। वीडियो में आगे जाने से पहले आप सबको एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देनी है। बहुत सारे बच्चों ने मुझे कमेंट और ईमेल करा कि सर जो हमने मेंबरशिप परचेज करी थी और हमें Notes और Sample Paper मिले थे वो एग्ज़ाम में बहुत हेल्पफुल थे, इसी वजह से प्लीज़ आप मेंबरशिप प्राइस इंक्रीज मत करो। तो आप सबके लिए गुड न्यूज़ है कि मेंबरशिप का प्राइस इंक्रीज नहीं होने वाला, 299 ही रहने वाला है। इसके साथ साथ एक और एक्साइटिंग न्यूज़ है, इस कॉस्ट को और भी अफोर्डेबल बनाने के लिए पहले 1000 बच्चों को मिलने वाला है 70% डिस्काउंट। तो फटाफट अभी मेंबर बन जाओ। एसएसटी के, इंग्लिश के, साइंस के Notes और Sample Paper आपको मिलेंगे जो कि एग्जाम में आपके फुल मार्क्स लाने में हेल्प करने वाले हैं। पार्ट 1 के अंदर हमने देखा मिस्टर विली वोंका ने पूरी दुनिया से जो भी एंशिएंट क्रिएचर्स थे, यानी कि वो चीजें जो कि बहुत ओल्ड थी, उनसे कुछ कुछ पार्ट उन्होंने ले लिया था। अब वो इन सारी चीजों का क्या करने वाले थे, जो भी चीजें उन्होंने ली थी, जैसे क्या-क्या लिया था उन्होंने, उन्होंने जो दुनिया का सबसे ओल्डेस्ट पेड़ होता है ब्रिसल कोन ट्री, उसका थोड़ा सा पार्ट लिया था। एक 168 ईयर ओल्ड रशियन फार्मर्स का नाखून लिया था और 200 ईयर ओल्ड जो टॉर्टोइज था उसका एग लिया था और 36 ईयर ओल्ड जो कैट थी, एंशिएंट कैट थी, उसके ब्रिसल्स यानी कि उसके शरीर के कुछ बाल वगैरह लिए थे। इन सारी चीज़ों को लेने के बाद उन्होंने एक कप में डाला उन्हें और उन्हें बॉईल करना शुरू करा। बॉईल करते गए वो, उन्हें बॉईल करते गए।
और उन्होंने क्रिएट कर दिया था एक डार्क फ्लूइड। क्या क्रिएट करा था? एक डार्क फ्लूइड, एक काला सा दिखने वाला फ्लूइड। और इस ब्लैक फ्लूइड की कुछ ड्रॉप्स उन्होंने पता है किसको दी? अपने एक वॉलंटियर को। वॉलंटियर कौन होता है? मतलब वो पर्सन जो चाहता था कि मिस्टर विली वोंका उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट करे। तो उन्होंने ओम्पा लोम्पा नाम का उनका एक वॉलंटियर था, उसको ये ड्रॉप्स दी। अब जो असिस्टेंट होता है मिस्टर विली वोंका का, वो पूछता है मिस्टर विली वोंका से कि अच्छा आपने ओम्पा लोम्पा को जब वो डार्क फ्लूइड की कुछ ड्रॉप्स दी तो उसके साथ क्या हुआ? तो मिस्टर विली वोंका बताते हैं कि जैसे ही ओम्पा लोम्पा ने उस ब्लैक कलर के डार्क फ्लूइड को पीना स्टार्ट करा तो जो मेडिसिन थी वो बहुत जल्दी उसके ऊपर असर करने लगी। कुछ ही समय में जो ओम्पा लोम्पा था, बहुत ही यंग सा दिखने वाला आदमी था, वो अब काफी ज्यादा बुढ़ा दिखने लगा था। उसके पूरे फेस के ऊपर झुर्रियां यानी कि ऐसे स्किन लटकने लगी थी, जो उसके हेयर्स थे वो गिरने लगे थे, साथ ही में जो उसके दांत थे वो भी गिरने लगे थे। अब दांत क्यों गिर रहे थे? बुढ़े लोग जो होते हैं ना, उनके दांत टूटने लगते हैं, तो इसी तरीके से उसके दांत भी टूट-, टूटने लगे थे। कुछ ही समय के अंदर मिस्टर विली वोंका बताते हैं कि वो जो 20 ईयर ओल्ड बॉय था वो लगभग 75 का लगने लगा था, मतलब 75 साल का बुढ़ा आदमी लग रहा था। इस तरीके से उन्होंने इन्वेंट करा था vita-wonk को। अब देखो ये जो दवाई थी ना, अब शायद उन्होंने कोई ऐसी दवाई प्रॉपर क्रिएट कर ली थी जिससे वो लोगों की एज कम भी कर सकते थे और एज ज़्यादा भी कर सकते थे। तो हमारा जो चैप्टर है वो खत्म होता है, लेकिन आप सबके लिए होमवर्क का क्वेश्चन है कि जो वॉलंटियर था ओम्पा लोम्पा, जैसे ही वो कुछ ड्रॉप्स पीता है ब्लैक लिक्विड की, जो विली वोंका जी की न्यू इन्वेंशन थी, जैसे ही वो उसे पीता है तो उसके साथ क्या होता है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करना। अगर आपको इस चैप्टर के Notes और Sample Paper चाहिए तो सिंपल सी चीज़ है, आपको Subscribe करना है, उसके साथ में ज्वाइन के बटन पे क्लिक करके मेंबर बनना है। See you in the next video, bye bye till then.